पाता है और इसी कारण इससे हमें फायदा मिलने की बजाए ये हमारी बॉडी में उल्टा ही रियक्शन शो करना शुरू कर देता है इसलिए आज की इस फीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि एक दिन में कम से कम और जादा से जादा कितना केला खाया जा सकता है और केला कौन कौन से लोग खा सकते हैं और किनकिन लोगों को केले का इस्तमाल नहीं करना चाहिए और किस वक्त बनाना खाने से हमें सबसे ज़्यदा फायदे मिलते हैं यानि कि केला खाने का सही टाइम क्या है वजन को बढ़ाने के लिए कब, कैसे और कितना केला खाया जाए और वजन को घटाने के लिए केला खाने का सही तरीका क्या है और केली को किन-किन चीजों के साथ खाने से फाइदा मिलता है और क्या-क्या चीजे नुकसान पहुचाती है तो आईए जानते हैं कि एक दिन में हमें जादा से जादा कितना केला खाना चाहिए इसके लिए हमें पहले ये बात जाननी होगी कि केले के अंदर क्या-क्या होता है और ये किन-किन चीजों में हमें सबसे जादा फाइदा पहुचाता है केले को सुपर फूट्स की सूची में सामिल किया जाता है इसलिए इसको रोजाना खाने से ये बदहज्मी, अलसर, वजन का ना बढ़ना, हाई ब्लड प्रेशर, कॉंस्टिपेशन, गुर्दो की बीमारियां, खोन की कमी, मरदाना कमजोरी और तो और नीन ना आने जैसी बीमारी से छुटकारा दिलाने में ये काफी ज़्यादा फाइदेमन माना जाता है लेकिन दिन भर में कितना केला खाना चाहिए, इस बात की इंफॉर्मेशन होना भी बहुत ही ज़रूरी है असल में केले में पोटेशियम और फाइबर सबसे ज़्यादा पाया जाता है हमारे शरीर को दिन बर 3500 मिली ग्राम पोटेशियम और 15 ग्राम फाइबर की जरूरत होती है एक मीडियम साइज के केले के अंदर 450 मिली ग्राम पोटेशियम और 3 ग्राम फाइबर पाया जाता है इस हिसाब से अगर देखा जाए तो एक आदमी को एक दिन में 5-6 केलो से जादा बिलकुल भी नहीं खाने चाहिए नहीं तो शरीर में फाइबर और पोटेशियम जादा हो जाने से हमें साइड इफेक्ट का सामना भी करना पड़ सकता है केले को किसी भी उमर के लोग खा सकते हैं जिन में की बच्चे, बूढे, जवान और सभी लेकिन जिन लोगों को खासी की समस्या सबसे जादा रहती है, उन्हें रात के टाइम केले का इस्तमाल भी नहीं करना चाहिए इसके अलावा डाइबिटीज यानि की सूगर के मरीज भी केला खा सकते हैं, लेकिन उन्हें एक दिन में कितना केला खाना चाहिए, ये उनके बलड सूगर लेवल पर डिपेंड करता है इसलिए किसी भी डाइबिटीज पेशेंट को केले को अपनी डाइट में शामिल करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर सला ले लेनी चाहिए वैसे तो केले को दिन भर में किसी भी टाइम खा सकते हैं लेकिन केला खाने का जो सबसे अच्छा टाइम माना जाता है वो है exercise से पहले या exercise के बाद इसके अलावा खाना खाने के एक घंटे बाद भी केले का इस्तमाल करना हमारे शरीर के लिए सबसे ज़्यदा बेनिफिशिल माना जाता है exercise से पहले या exercise के बाद केले का इस्तमाल करने से यह हमारे शरीर में एनरजी बढ़ाने का काम करता है और अगर हम खाना खाने के एक घंटे बाद भी केला खाते हैं तो ये हमारे शरीर में जो भी हम खाते हैं उसको हजम करने की ताकत में बढ़ावा पैदा करता है जिससे की भूग भी बढ़ती है और इससे वजन को बढ़ाने में तेजी से मदद मिलती है इसके अलावा केले को आप रात के टाइम भी खा सकते हैं लेकिन एक बात का ध्यान देना जरूरी है कि रात को लेट नाइट आप किसी भी फूट को ना